हेलो दोस्तों, kavya kitchen में आप सभी का स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो आज हम बनाएंगे सूजी टमाटर पापड़, जिन्हें हम बिना बेले बनाएंगे, बिना पकाए हुए बनाएंगे। बहुत ही आसानी से पापड़ बनके तैयार हो जाते हैं और काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं, टेस्टी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सूजी टमाटर के पापड़। तो sujikepapad बनाने के लिए हमने एक कटोरी सूजी ली है, नाप के हमने एक कटोरी सूजी ली है। एक कटोरी सूजी में हम छोटा एक गिलास पानी डालेंगे। एक गिलास पानी डाल के अच्छे से हम सूजी को पहले मिक्स कर देंगे। तो अभी आपको लग रहा होगा कि सूजी में पानी बहुत ज़्यादा है, पर जैसे जैसे सूजी फूलेगी ना, उससे पानी जो है सूजी अच्छे से सोख लेती है, यानी कि सूजी पानी को पी लेती है। तो हम इसे कम से कम बीस मिनट के लिए ढक कर के यूँ ही रख देंगे। तो बीस मिनट के अंदर जो है सूजी बहुत अच्छे से फूल जाएगी। और आप नाप करके लीजिए। तो हमने एक कटोरी सूजी ली है और नाप के थोड़ा अंदाज़ा ठीक रहता है। और सूजी जब तक फूले ना तब तक हमने ये टमाटर लिए। तो टमाटर ये पाँच टमाटर हमने लिए और ग्राम में ये ढाई सौ ग्राम टमाटर है। तो टमाटर को ना हम रफली चॉप कर लेंगे और इसकी जो ऊपर की आँख होती है ना, हरी वाली पार्ट ऊपर का, तो उसको हम निकाल देंगे। और अगर थोड़ा बहुत आपको लग रहा है कि कहीं कुछ कटा पिटा है तो उसको आप निकाल करके और सारे टमाटर को पहले इस टाइप से हम रफली चॉप कर लेंगे, क्योंकि बहुत बारीक सा हम इसे नहीं कट करेंगे क्योंकि इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। तो इस टाइप से हम सारे टमाटर ने पहले कट कर ले रहे हैं। तो देखिए जितने भी टमाटर ना अच्छे से कट हो गए हैं। तो अब हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे। तो पेस्ट तैयार करने के लिए हम केवल टमाटर ले डालेंगे। अभी इसमें हम कोई भी मसाले वगैरह नहीं डालेंगे और इसमें पानी का यूज़ हम बिल्कुल भी नहीं करें। ऐसे ही हम टमाटर का पेस्ट तैयार। तो देखिए टमाटर का पेस्ट अच्छे से तैयार हो गया। हमने इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया। अब हम जो पेस्ट है ना इसको छान लेंगे। छानने से क्या होगा कि इसमें जो टमाटर के बीज वगैरह है ना या इसके छिलके रह गए हो तो वो छन्ने में ही आ जाएंगे। और बाकी जो हमें टमाटर का जो पेस्ट है ना हमें वो चाहिए तो, तो उसको हम अच्छे से छान लेंगे और स्पून की सहायता से हल्का हल्का चलाते रहेंगे तो सारा जितना भी इसका टमाटर का जूस है अंदर रह जाएगा। जो बीज है और उसके थोड़े बहुत छिलके ये ऊपर ही रह जाएंगे। तो देखिए इस टाइप से हमने पूरा छान लिया। और ये जो बीज और टमाटर की है दो थोड़े बहुत छिलके बचे ना, इनको हम फेंक देंगे, इसका कोई काम भी नहीं है। और इधर देखिए सूजी जो हमने भिगा के रखी थी ना, पूरा पानी देखिए सूजी ने सोख लिया है, बिल्कुल भी इसके अंदर पानी ज़्यादा नहीं है। अब हम क्या करेंगे, जो टमाटर का पेस्ट है ना इसी में हम पूरा सूजी को घोलेंगे। ऊपर से हम पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और ये जो है सूजी ना हमने महीन वाली सूजी ली थी। अगर पास मोटी सूजी है तो थोड़ा सा आप उसको पीस सकते हो तो ज़्यादा सही रहेगा। तो हमने इसको महीन वाली सूजी ली थी और जो सूजी में देखिए पूरा टमाटर डाल के हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इसमें हम पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर आपको लग रहा है कि सूजी ज़्यादा गाढ़ी हो गई तो थोड़ा बहुत आप पानी डाल सकते हो, वरना सूजी आप ऐसे ही मिक्स करिए, परफेक्ट है पापड़ बनाने के लिए। तो देखिए अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो इसमें हमने डाल दिया चिली फ्लेक्स एक चम्मच के करीब, और हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा अजवाइन आधा चम्मच के करीब, और आधा चम्मच हम नमक डाल, नमक यानी कि आधा चम्मच से भी कम रखिए, क्योंकि जब पापड़ सूखते हैं ना तो इसमें नमक बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसलिए नमक जितना हो सके कम से कम रखिए। और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे ताकि इस सूजी टमाटर में जो हमने मसाले डाले हैं अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब ये सूजी को ना हमें रखना बिल्कुल भी नहीं है। अब हम इसके पापड़ तैयार करेंगे। तो इसको हम फुलाने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें हम डालें पापड़ खार। पापड़ खार मार्केट में आसानी से मिल जाता है।
अगर आपके पास पापड़ खार नहीं है तो आप इसमें एक पिंच सोडा भी डाल सकते हो, खाने वाला सोडा। उससे भी काफ़ी अच्छे से फूले फूले से पापड़ बन के तैयार होते हैं। और सिर्फ एक पिंच हमने पापड़ खार डाला, बहुत ज़्यादा नहीं डाला। अच्छे से देखिए इसको हमने मिक्स कर दिया। अब हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है। अब क्या करेंगे, ये हमने प्लेट ले रखी है तो ये पापड़ जितने भी हम भाप में पकाएंगे तो हमने तीन प्लेटें ली हैं और इनको हमने घी से ग्रीस कर लिया। जितनी भी प्लेटें आपके पास हैं छोटी वो आप ले ले सकते हो। सारे में हमने घी से ग्रीस कर लिया क्योंकि इस तीन चार पाँच प्लेटें होती हैं ना, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। और सारी प्लेट हमने घी से ग्रीस कर लिया। अब इसमें हम सिर्फ एक स्पून डालेंगे, छोटा स्पून है ना तो हम दो स्पून ले रहे हैं। अगर आप बड़ा स्पून है तो एक स्पून डालिए, बहुत ही ज़्यादा पतले पापड़ बनते हैं। और इस टाइप से सारा जितना भी हम फैला देंगे, देखिए सारे पापड़ फैल गए, बहुत ही ज़्यादा पतले पापड़ बन के तैयार होते हैं। इधर हमने पानी ना गर्म करने के लिए पहले से चढ़ा दिया ताकि पानी अच्छे से बॉयल हो जाए, उस तब हम ये पापड़ रखेंगे। मुश्किल से दो सेकंड के अंदर ये सारे पापड़ बन के तैयार होते हैं। बस इसको रखना है और ढक करके दो सेकंड के अंदर पापड़ ये पक के तैयार हो जाते हैं। तो देखिए पापड़ पक गए ना, तो इनको हम उठाएंगे तो इसको किसी पकड़ से उठाएंगे क्योंकि इस टाइम में बहुत ज़्यादा गर्म है। जैसे हम उठा करके अलग रखेंगे और जो दूसरा पापड़ हमने बना के रखा था, दूसरी प्लेट है, वो इसके ऊपर रख देंगे। आप इस टाइप से तीन चार प्लेट रखिए तो बहुत ही आसानी से पापड़ ये बन जाते हैं, बहुत जल्दी बन जाते हैं। देखिए जब पापड़ ठंडा हो गया ना तब हम निकालेंगे। तो ये ध्यान रखिएगा कि ठंडा हो जाए पापड़ तभी आप इसको निकालिए, वरना टूट जाएंगे, बहुत ही पतले हैं। तो देखिए हम चाकू की सहायता से हल्का सा हमने इसको गोल गोल घुमा दिया, बहुत ही आसानी से देखिए पापड़ निकल गए हैं और बहुत ही पतले पापड़ बन के तैयार हुए हैं। तो इस टाइप से जितने भी पापड़ ने उनको हम निकाल करके पहले एक थाली में हम रखते जाएंगे। तो देखिए जो छोटी हमने प्लेट में बनाया था ना, इसको भी हम निकाल के दिखा रहे हैं क्योंकि किसी भी प्लेट में आप बनाइए बिल्कुल नहीं चिपकते हैं और बहुत ही आसानी से पापड़ बन के तैयार हो जाते हैं और धूप में भी जाने की ज़रूरत नहीं है। सारे पापड़ आप यूँ ही बना करके एक थाली में रख लीजिए। उसके बाद पाँच छः पापड़ अगर बन जाए उसके बाद आप धूप में डाल दीजिए। तो मुश्किल से एक दिन के अंदर ये पापड़ सूख जाते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा एक तो धूप तेज़ हो रही, बाकी पतले भी बहुत पापड़ बने हैं। तो देखिए सारे पापड़ हमने इस टाइप से फैला दिए हैं और अभी हमें एक ही घंटा हुआ है। एक घंटे में देखिए लग रहा है कि काफ़ी पापड़ हल्के हल्के से सूखना तैयार शुरू हो गए हैं। तो इसको हम सिर्फ एक दिन के लिए सुखाएंगे और देखिए एक दिन बाद हम आप देखिए एक ही दिन में हम आपको दिखा रहे हैं, एक दिन बाद ही, एक दिन में ही पूरे पापड़ अच्छे से सूख गए। इनका कलर भी बिल्कुल नहीं चेंज हुआ है। बहुत ही ज़्यादा ये पतले पापड़ बन के तैयार हुए। आप इन्हें दो साल के लिए स्टोर करिए, तीन साल के लिए स्टोर करिए, कभी नहीं ख़राब होंगे। पर जितना ज़्यादा आप इसे धूप में सुखाओगे उतने लंबे टाइम तक आप इसे रख सकते हो। तो देखिए मैं आपको फ्राई करके दिखा रहे हैं, फ्राई करके कि काफ़ी देखिए फूल करके काफ़ी बड़े हो गए पापड़ और बहुत ही आसान तरीके से बन के तैयार हुए हैं। और खाने में बहुत ज़्यादा क्रिस्पी थे, बहुत देखिए बिल्कुल भी ये नहीं कि टाइट पापड़ हैं ऐसा कुछ है। देखिए हाथ से हम आपको तोड़ के दिखा रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी पापड़ बने। तो I hope आप सभी को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you.